Hello my dear students, welcome back to my channel Dream Classes में आप सभी का स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है बच्चों। आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं जो आपने पहले तो कभी सुना होगा, ठीक है ना, पहले कभी सुना होगा पर आपने कभी देखा नहीं होगा, ठीक है। तो बच्चों आपका जो आज टॉपिक है कि बोर्ड परीक्षा में, यानी कि बच्चों जो बच्चे 2024 में जो एग्जाम देने वाले हैं उन बच्चों के लिए ये जो वीडियो इतना ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, आपके लिए कारगर साबित होगा बच्चों, ठीक है। जो कि कब से कब पढ़कर आप इतना स्कोर कर सकते हैं भाई, आप मई से पढ़कर 95% स्कोर अभी से भी कर सकते हो। आप अभी से भी आप मई से पढ़कर 95% स्कोर कर सकते हैं, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे मैथ हो, चाहे कोई भी हो, ठीक है ना, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, चाहे बायो हो, ठीक है ना, आप इतना कर सकते हो। Topper बनना है तो आज से काम ही स्टार्ट कर दो, let's now, ठीक है ना, बिना देर किए, बिना किसी से पूछे आप स्टार्ट करो, ठीक है ना, एकदम निर्भीक होकर स्टार्ट करो, कारगर साबित आप होंगे। अब देखना हमें है कि भाई आपने बोले होंगे कि सर मई से पढ़कर तो करेंगे, लेकिन मई से जो पढ़ेंगे जनवरी फरवरी तक जो हमारा एग्जाम होगा, अभी कितना दिन बाकी है, अभी कितना दिन बाकी है, तो हम बोलेंगे 210 दिन अभी बाकी है बाबू। कितना दिन बाकी है बच्चों? तो मेरे बच्चे 210 दिन अभी आपके लिए है। आप 210 दिन में बहुत कुछ कर सकते हो, ठीक है ना, आप एक अच्छे मुकाम हासिल कर सकते हैं। इंसान 210 मिनट में बहुत कुछ करता है, तो आपके 210 दिन है, ठीक है ना, कितना है, 210 दिन है। हाँ, तो बच्चों 210 दिन आपके लिए बहुत ज्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है ना। आप ऐसा कर सकते हो, आपके अंदर जुनून है, आपके अंदर जज्बा है, आप कर सकते हो, ठीक है ना। आप देखिए हमारा एक नीचे टेलीग्राम चैनल होगा, ठीक है ना। सबसे पहले अगर आप ऐसे वीडियो अगर आप पसंद करते हैं, ठीक है ना, और हमारे यहाँ हर चीज फैसिलिटी है, ठीक है ना, बच्चे तैयारी कर सकते हैं, बच्चे 12th का भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। उनका हर सब्जेक्ट का तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है ना। यूट्यूब पे DREAM CLASSES पे इसी चैनल पे फ्री है। आप नीचे जाओ, टेलीग्राम का लिंक है, आप नीचे जाकर टेलीग्राम लिंक में ज्वाइन कीजिए, ठीक है ना। अगर आप हमारे साथ बच्चे नए हैं तो ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले देखिएगा कि अब बच्चों हमें तो 95% लाना है, ठीक है ना। हमें क्या करना है भाई, 95% लाना है, तो 5 उपाय अपना लेना, 5 उपाय अपना लेना, आपको सफल होने से कोई नहीं रोकेगा, ठीक है ना। आपको सफल होने से बच्चों कोई नहीं रोक सकता है। बिल्कुल आप एक सटीक तरीके से, सटीक ढंग से आप आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। देखिएगा, let's now ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला बात है हमारा, ठीक है ना, मई का महीना चल रहा है, ठीक है ना भाई, मई का महीना चल रहे हो दादा, ठीक है। अब जो हमारा है यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे बच्चों, ठीक है ना। सबसे पहले हम रूटीन बनाएंगे। मई का महीना है, मई महीने में हम लोग रूटीन बनाएंगे, ठीक है ना। आज से अगर स्टार्ट करें तो कि हम बच्चे देखिएगा, सबसे पहले रात्रि का बात करते हैं, ठीक है ना, रात्रि पाठशाला। तो रात्रि में आप 9 बजे से बच्चों, रात्रि में 9 बजे से 11 बजे तक आप पढ़ाई करो, ठीक है ना। रात्रि में 9 बजे आराम से खाना पीना खा लीजिए और आप पढ़ाई करने के लिए बैठ जाओ, बहुत ज्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है ना। अब जो है हमारा, अब रात्रि के बाद हमारा सुबह होता है, ठीक है ना। हम आपका ज्यादा टाइम नहीं लेंगे बच्चों, ठीक है ना। कम समय में हम आपको एक अच्छे प्रकार से मोटिवेट कर देंगे, ठीक है ना, जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होगा, बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल साबित होगा बच्चों, ठीक है ना। तो देखिएगा कि कहा गया है कि बच्चों कि हो चुका आगाज रन का, युग बदलने की तैयारी है, जीत उसी का होता है जिसका संघर्ष जारी रहता है, ठीक है ना। तो हमें मानना है कि हम तो संघर्ष कर रहे हैं, ठीक है ना, हमें जो है हमारा जो काम है हम वो कर रहे हैं, ठीक है ना। बस आप काम कीजिए, ठीक है ना, उसका जो परिणाम है उसके आपके फल स्वरूप आपको मिलेगा, ठीक है ना, परिणाम आपको जरूर मिलेगा बच्चों। तो सबसे पहले हमारा है, हमने रात्रि में 9 से 11 बजे का टाइम का शेड्यूल किया, ठीक है ना। अब बच्चों आपका आता है सुबह वाला <laughs> हाँ, रात भर आपने जो भी किया, ठीक है ना, सारा चीज किया। आप देखिएगा सुबह में जो है हम 4 से 6 बजे तक आप पढ़ सकते हैं, अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। कब? तो सुबह 4 से 6 बजे तक आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेस्ट टाइम होता है। और उस टाइम जो होता है वातावरण जो हमारा होता है बिल्कुल शांत होता है, ठीक है ना। तो हमें पढ़ने में ज्यादातर रुचि आता है, ठीक है ना, किसी से कोई डिस्टर्ब नहीं होता है और हमारा जो माइंड रहता है बिल्कुल फोकस कहाँ रहता है, तो हमें उस चीज पे फोकस रहता है जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो हमारा फुल टू फुल फोकस हमें हमारे बुक पे रहता है, ठीक है। अब देखिएगा हमारा दोपहर का समय बच्चों, ठीक है ना। दोपहर का समय हम क्या करेंगे, बोलिएगा सर हम दोपहर में कैसे पढ़ेंगे, बहुत ज्यादा गर्मी होती है, ठीक है ना। तो भाई खाने टाइम भी गर्मी लगता है, ठीक है ना। जब हम गरम गरम चावल खाते हैं तो अंदर से बहुत सारा पसीना निकलता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से हमें एक जुनून उत्पन्न करना अपने अंदर, ठीक है ना। क्या करना है, हमें अपने अंदर एक जुनून उत्पन्न करना है। तो अगर वो जुनून आपके अंदर उत्पन्न हो जाएगा बच्चों, तो भाई सफलता आपकी कदम चूमेगी, ठीक है। तो सबसे पहले है कि आपने ऑफलाइन क्लास जो भी किया कर लिया, ठीक है ना। 6 से 5 घंटे का टाइम रहता है, 5 घंटे में आप ज्यादा से ज्यादा 4 घंटे आप ऑफलाइन क्लास करोगे, आराम से आओगे, खाना पीना खाओगे, ठीक है ना। 1 घंटे में आप बिल्कुल सब कुछ कर लोगे, हमें पता है, ठीक है ना। फिर 12 से 2 बजे आप आराम से पढ़ना। उसके बाद जो है बच्चों 2 से आपको फिर खाली टाइम ही रहता है, आराम से आप 1-2 घंटा सो जाओ, ठीक है ना। अपने आप को रिलैक्स महसूस करो, ठीक है ना, अपने बॉडी को रिलैक्स दो। आप इतना कर सकते हो, आपके अंदर ये चीजें साहस से हमने देखा है आपको, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। <laughs> अब आप एक चीजें और हमसे पूछ सकते हैं कि सर 210 घंटा तो हम आप सर 210 दिन तो आप हमको बता दिए, हम की की करेंगे 210 दिन में, क्या चीज पढ़ेंगे, कितना देर पढ़ेंगे सर? तो बाबू आप 210 दिन तो आप इसे देख रहे हो, ठीक है ना, लेकिन आपके लिए 210 दिन नहीं बल्कि समझ लो आपका 210 घंटा आप इसे मानिए, ठीक है ना। तो देखिएगा, आप देखिएगा डेली का आप 6 घंटा पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है ना। डेली बेसिस पे आप कितना कर रहे हो, तो 6 घंटा पढ़ाई कर रहे हो। तो भाई हम इसे 6 से मल्टीपल कर देते हैं, ठीक है ना। क्या कर देते हैं, मल्टीपल कर देते हैं। तो आपका टोटल जो आएगा बच्चों 1260 घंटा आएगा, ठीक है ना बाबू। कितना आएगा, 1260 घंटा आएगा। तो बोलेगा सर हम 1260 घंटा इतना हम पढ़ रहे हैं, तो भाई आप इतना ही पढ़ रहे हो, ठीक है ना, आप 1260 घंटा पढ़ रहे हो, ठीक है। अब देखिएगा तो आप बोलिएगा सर 1260 घंटा तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन कितना क्वेश्चन हम पढ़े हैं इसमें, कितना क्वेश्चन हम करें, तो हम बोलेंगे ज्यादा नहीं, आप 10 क्वेश्चन डेली पढ़ो ना। बोलिएगा ठीक है सर हम 10 से क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। तो बाबू 10 क्वेश्चन आप पढ़ते हो तो आप 210 दिन में 12,600 क्वेश्चन याद करते हो, ठीक है ना। अगर मान लीजिए अगर आप 12,600 क्वेश्चन याद कर लिए तो भाई 95% तो क्या आप 99% भी ला सकते हो, ठीक है ना। अगर आपके अंदर ये चीजें है, आपके अंदर जुनून है, आपके अंदर जज्बा है कुछ कर दिखाने का, तो भाई आप ये चीजें कर सकते हो, ठीक है ना। ये बच्चों आपका मई का महीना का था, ठीक है ना बाबू, किस महीना का था, तो ये आपका मई का महीना का स्ट्रक्चर था बाबू, ठीक है ना। अब देखिएगा, अब जो हमारा है बाबू, ठीक है ना, मई हमारा क्लियर हो चुका है। जून में देखिए, ठीक है ना, हाँ जी, जून का महीना है, बड़ा ही प्यारा महीना है। आम भी थोड़ा थोड़ा पका पका आम खाने के लिए मिलेगा। आराम से एक कटोरी में आम का फाका काट लीजिएगा, पका हुआ आम का भाई डोज दीजिएगा और पढ़ने बैठ जाइएगा, ठीक है। सबसे पहले हमारा है कि इस महीने में हम लोग रफ कॉपी जो भी हमने किया, ठीक है ना, जो भी हमने पढ़ा था लिखा था, ठीक है, तो भाई हमने एक रफ कॉपी जरूर तैयार की होगी, ठीक है ना। तो यही जो रफ कॉपियां हैं आपका, ठीक है ना, आप देखिए इसी से काम आएगा। आप इससे जितना भी आपने 4 से 5 महीने पीछे जो बैक पढ़ा आप, ठीक है ना, उससे आप 100 क्वेश्चन निकालो, ठीक है ना। ऐसे 100 क्वेश्चन निकालिए जो आपके मास्टर जी पढ़ाते हैं कि बाबू एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना, एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से, आप उस क्वेश्चन को छाट कर कहाँ लाइए, यहाँ लाइए, ठीक है ना, यहाँ लाइए जी, ठीक है ना। जैसे हम लोग क्या करते हैं, पहले जो है <coughs> चावल धोते हैं, ठीक है ना, चावल को धोते हैं, उसके बाद हम उसमें गर्म पानी डाल के भी धोते हैं, ठीक है ना, ताकि उसका जो ऊपर का लेदर है वो हट जाए, ठीक है ना। और जो मक्खन वाला बचे, ठीक है ना, जो एकदम सुंदर सा बचे, चमचमाता हुआ चावल बचता है, उसे हम लोग क्या करते हैं, पकाते हैं, खाते हैं, नहीं। तो वही जो चीजें हैं यहाँ पे करना है, यहाँ से उठाना है और यहाँ पे ऐड कर देना, ठीक है ना। तो भाई ये आपका हो गया, ऐड हो गया, यहाँ पे जुड़ गया बच्चों, ठीक है। क्या हो गया बाबू, यहाँ पे आपका ऐड हो चुका है, जुड़ चुका है। अब देखिएगा ये आपका जून का महीना का स्ट्रक्चर था बच्चों, ठीक है ना। ये आपका किस महीना का था, तो जून का महीना का था। अब देखिएगा जुलाई में क्या करें, ठीक है ना बाबू, जुलाई में हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले जो ये जो महीना आपका, ठीक है ना, बड़ा ही पावन महीना, ठीक है, इसे हम लोग कह सकते हैं भाई <laughs> उसे क्या कहते हैं जी, आम कटहल वाला जो दिन आता है, ठीक है ना, शायद इसी महीना में आता है या उससे पहले वाला में आया होगा, ठीक है ना। सबसे पहला काम हमें क्या करना है, ठीक है ना बच्चों, तो सबसे पहला काम हमें है ऑब्जेक्टिव को आप कवर करेंगे जी, ठीक है ना। किसको करेंगे, तो बाबू ऑब्जेक्टिव को कवर करेंगे। तो बोलिएगा सर ऑब्जेक्टिव कैसे कवर करेंगे हम, हमारे पास तो बुक नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो हम बोलेंगे बाबू आपके पास सारा चीज है, ठीक है ना, आप हर चीज कर सकते हो, आपके अंदर वो जज्बा है, आपके अंदर वो जुनून है, हमने आपको देखा है भाई, ठीक है ना। आप देखिएगा आपने सबसे पहले ऑब्जेक्टिव करना कहां से कीजिएगा, तो ये चीजें हम बताते हैं, ठीक है ना। कभी आपने पतीले में दूध गर्म किया होगा, बताइएगा जरा। हाँ यस, जरूर आपने किया होगा, ठीक है ना, पतीले में आपने दूध गर्म किया होगा। तो अगर आप पतीले में दूध गर्म करते हो तो सबसे पहले हम ठंडा दूध डालते हैं उसमें, ठीक है ना। जो दूध ठंडा रहता है, जैसे ही हम निकाल के लाते हैं दूध, हमने क्या किया, पतीले में चढ़ा दो, दूध पतला होता है, ठीक है ना। उसे हम आधे घंटे एक घंटे एकदम अच्छे से गर्म करते हैं, ठीक है ना, फुल ताव में, तो जाके उसमें एक लेदर उगता नहीं, देखिएगा दूध के ऊपर एक मोटा सा छाली बनेगा, ठीक है ना। क्या बनेगा, छाली बनेगा। तो बोलिएगा सर ये छाली कहां से निकला, तो भाई छाली तो दूध से निकला ना जी, कहां से निकला है, छाली दूध से ही निकला है। तो उसी प्रकार से जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो भी आपको कहां से निकालना है, जो आप बुक पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, जो आप बुक पढ़ रहे हैं, आप पहले उस बुक से निकालिए क्वेश्चन है, ठीक है ना। एक चैप्टर से 5 ही क्वेश्चन निकालिए, 10 क्वेश्चन निकालिए, ठीक है ना, जब तक मार्केट में आपका बुक अवेलेबल ना हो जाए, ठीक है। अगर आप इससे निकालते हैं तो आपका छाली निकल रहा है, ठीक है ना। बुक वाला जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, अगर आप उससे निकालोगे तो आप वहां से हाँ, तो आप वहां से एक छाली निकलेगा, ठीक है ना। वो छाली जब खाते हैं तो बहुत ही ज्यादा हमें स्वादिष्ट लगता है, लगेगा नहीं, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो उसी प्रकार से जो ऑब्जेक्टिव यहाँ से आपका निकलेगा, हर चैप्टर से 5 से 10 ऑब्जेक्टिव आप निकालोगे, उसे याद करने में इतना मजा आएगा, इतना ज्यादा आपको इंटरेस्ट लगेगा, आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है ना। ये चीजें आप कल्पना भी नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। और आपका जो है दिन प्रतिदिन जो आपका सिलेबस है वो बढ़ता भी चला जाएगा और आपका एक कॉपी ऐसा तैयार हो जाएगा जिसे हम क्या कहेंगे, उसको मक्खन कहेंगे, ठीक है ना भाई। क्या कहेंगे जी, तो इसे हम मक्खन बोलेंगे। भाई मक्खन तो किनको प्यारा था, हमारे कृष्ण भगवान को प्यारा था, ठीक है ना। तो वो चीजें आप भी कृष्ण भगवान की तरह बनो, ठीक है ना। आपको भी मक्खन मिलेगा, कब मिलेगा, जब आप इतना मेहनत करोगे तब, ठीक है। ये बाबू हमारा जुलाई का था, ठीक है ना। जुलाई में हमने इतना चीजें कवर किया। अब देखिए हमारा है <coughs> अगस्त, अगस्त का महीना है भाई, बहारों वाला मौसम है, ठीक है ना। हम लोग सबसे पहले हम अपने झंडे को सलामी जरूर देंगे बच्चों, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगस्त का महीना है, ठीक है ना। अब सब बोलिएगा सर अब अगस्त में हम क्या करेंगे, मन तो हमारा उब चुका है सर, पढ़ने का तो मन ही नहीं करता है। तो भाई मन करेगा, मन कब करेगा? अब देखिए यहां से आपका थोड़ा सा दिनचर्या हम आपको चेंज करेंगे, ठीक है ना। आपके पास फोन होगा, ठीक है ना, आपके पास फोन होगा, फोन में आप डाटा भी भरवाते होंगे, ठीक है ना। डाटा अगर वेस्ट जा रहा है, बोल रहे हैं कि सर हमें तो सारा पढ़ाई में ही डाटा खत्म कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आप रिलैक्स महसूस यहां से करो, ठीक है ना। आप आराम से जो आपको सॉन्ग अच्छा लगता हो, ठीक है ना, जो आपको सॉन्ग अच्छा लगता हो, ठीक है ना, सबसे पहले उसे आप, ज्यादा बोरिंग लग रहा पढ़ने में, ठीक है ना, लग रहा मन उब रहा है, ठीक है ना, पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा, आप बोलते होंगे सर मुझे तो पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा, बहुत नींद आ रहा है, ठीक है ना। तो आप ऐसा एक सॉन्ग उठाओ यहाँ से, मोबाइल से अपना फोन में टैप में सर्च करो, ठीक है, कोई भी सॉन्ग सुन लो, ठीक है ना, थोड़ा सा जो आपको माइंड को रिलैक्स दे, ठीक है ना, थोड़ा सा आप अच्छा महसूस करो, आप थोड़ा सा हल्का जब फील करने लगे तब पढ़ने के लिए बैठो। अगर इतना से भी नहीं हो रहा है, ठीक है ना, बोल रहे सर गाना सुन रहे हैं तो और नींद आ रहा है सर, क्या करें अब, ठीक है। तो भाई अभी तो हमारा एक नियम और बाकी है जी, ठीक है ना। अब आप क्या कीजिए भाई, आपके घर के ऊपर छत होगा, ठीक है ना, अगर जिनके घर के ऊपर भाई छत नहीं है तो भाई खेत तो होगा ना जी, खेत के आगे सॉरी गली होगा, खेत होगा, जो भी है, ठीक है ना।
गली भी होगा, ठीक है। आप देखिए <clears throat> अगर जो बच्चे सॉन्ग सुन के ही अपने को रिलैक्स करें तो बच्चे सॉन्ग सुन के अपने को रिलैक्स कर लेंगे, ठीक है ना। अगर उससे आप फुलफिल नहीं हो तो भाई आप छत पे जाओ, ठीक है ना, आराम से दोनों कान में हेडफोन लगाओ, ठीक है ना, हेडफोन लगा के मस्त ये प्रकार से बोलो, ठीक है ना, और सॉन्ग सुनो, आप अपने अंदर एक ऐसा ऊर्जावान महसूस करोगे। फिर आप पढ़ने के लिए बैठ जाओ, ठीक है ना, फिर आधा एक घंटा पढ़ो, ठीक है। ये चीजें बच्चों कब करना है, अगस्त के महीने में करना। आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे वैसे वैसे आपको थोड़ा सा प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है ना, प्रेशर बढ़ेगा तो थोड़ा सा आपको टेंशन लगेगा, तो टेंशन को तो दूर करना है ना। टेंशन दूर कब होगा, जब हम उस चीजें का उपयोग करेंगे, ठीक है ना, जो उससे हमारा, हाँ, जिससे जो हमारा टेंशन थोड़ा सा खत्म हो जाए बच्चों, ठीक है। तो अगस्त का महीना था, ठीक है ना। आप देखिएगा हमारा सितंबर, सितंबर में सर क्या करें, ठीक है ना, अब तो बहुत नजदीक एग्जाम आ रहा है, ठीक है ना। तो भाई सितंबर का जो महीना है, अब यहां से हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन निकालेंगे। यहां से हम लोग क्या करेंगे, अगस्त का जो महीना है यहां से हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन निकालना स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। प्रत्येक सब्जेक्ट में, प्रत्येक सब्जेक्ट से बच्चों कम से कम आप 100 क्वेश्चन, 100 ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन निकालिए, ठीक है ना। चाहे आप कोई बुक ले लीजिए, ठीक है ना, मार्केट में बहुत सारा बुक अवेलेबल है, ठीक है ना, या आपके टीचर जो आपको सलाह दे रहे हैं, ठीक है ना, जैसे आपने कहीं ऑफलाइन क्लास करा हो या आपने कहीं ऑनलाइन क्लास करा हो, या तो आप हमारे यहाँ ही क्लास करो, ठीक है ना, हम आपको नोट्स देते हैं, उस नोट्स के जरिए आप उससे क्वेश्चन देखिए, हम आपको भले ही नोट्स दे रहे हैं बच्चों, ठीक है ना, सारा चीज प्रोवाइड कर रहे हैं, बट उस नोट से आप एक अपना कॉपी तैयार करो, ठीक है ना, अपना एक कॉपी तैयार करो, ताकि आगे चल के आपके भविष्य में आने वाले जो पीढ़ी है, ठीक है ना, जिससे आपके भाई हैं, आपके बहन हैं, तो उनको भी बहुत ज्यादा कारगर साबित होगा आपका कॉपी, ठीक है। तो हर सब्जेक्ट से बोलिएगा सर कितना क्वेश्चन निकालें, तो बाबू हम आपको 100 क्वेश्चन करा देंगे, ठीक है ना। थोड़ा सा ज्यादा भी है, थोड़ा सा कम भी नहीं है, ज्यादा भी नहीं, बट मिनिमम बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। तो इतना चीज अगर आप करते हैं तो आपके लिए जो है बहुत ज्यादा बेस्ट रहेगा। ये कब कीजिएगा बच्चों, तो ये कीजिए आप सितंबर के महीने में कीजिए, ठीक है ना। हाँ, सितंबर के महीने से स्टार्ट कर दीजिए। हाँ, अब जो है बोलिएगा सर इससे कैसे करेंगे क्लियर, ठीक है ना। तो आप इसे देखिए, सितंबर के महीने में मैंने बताया, ठीक है ना, कि आपका मान लीजिए 5 सब्जेक्ट है तो 500 शॉर्ट क्वेश्चन हुआ, ठीक है। आप इसे अच्छे से एक बार, दो बार, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, 5 बार पढ़ो, ठीक है ना, आपका माइंड में थोड़ा सा सेट हो जाएगा, ठीक है ना। इसे देखते होगे गली से जब एक गली से जब किसी का शादी वादी होता है तो भाई डीजे वगैरह बजता है, ठीक है ना। जैसे ही गुजरता है तो आपके कानों में एक मधुर सी आवाज जाती है, ठीक है ना। वो भी कौन सा गाने का जाएगा, तो ज्यादातर हरियाणवी सॉन्ग का जाएगा और आपको बच्चों भोजपुरी सॉन्ग का जाएगा, ठीक है ना। दो चीजें अभी ज्यादा प्रचलित है, ठीक है। तो हमें वो गाना तुरंत याद हो जाता है, ठीक है ना। वही चीजें हैं, अगर आप जो चीज बार बार आप रिपीट करें तो चीजें आपके माइंड में थोड़ा सा सेट हो जाता है। वही अगर एग्जाम टाइम में हम करेंगे तो भाई सेट होने के बाद क्या हो जाएगा, हमारा मेमोरी में बैठ जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो एक बार पढ़ेंगे, पर्चा बिल्कुल सटीक लिख के आएंगे, ठीक है ना, पर्चा में। चलिए ये आपका हो गया सितंबर का महीना। अब हमारा है अक्टूबर, ठीक है ना बच्चों, अक्टूबर का महीना है, ठीक है ना। थोड़ा थोड़ा गर्मी, सॉरी गर्मी तो खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। अक्टूबर में आपका क्या हो जाएगा, थोड़ा सा ठंडा जो है ना प्रवेश कर जाएगा, ठीक है। ठंडा थोड़ा थोड़ा आएगा भाई, स्वेटर वगैरह पहनिएगा, ठीक है ना, इनर वगैरह पहनिएगा और ज्यादा मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है ना। कंबल में घुस के आराम से रखोगे कॉपी, ठीक है ना, पढ़ने में बड़ा मजा आता है ठंडा में, नहीं। तो देखिएगा जो आपका अक्टूबर का जो महीना बच्चों, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। अक्टूबर के महीने में आप लॉन्ग क्वेश्चन निकालो, ठीक है। अक्टूबर में क्या निकालो, long question, same process same time, long question ज्यादा नहीं, पर सब्जेक्ट आप 50 क्वेश्चन उठाओ, ठीक है। पर सब्जेक्ट आप कितना क्वेश्चन उठाओ बच्चों, 50 क्वेश्चन उठाओ, 50 क्वेश्चन बहुत ज्यादा, ठीक है ना। 5 सब्जेक्ट है, 250 क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। आप इसे 2 बार 4 बार इससे भी पढ़ो, ठीक है ना, आपको प्रिपेयर हो जाएगा, अच्छे प्रकार से प्रिपेयर हो जाएगा, बिल्कुल सटीक ढंग से हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। तो आपको कब करना है, तो अक्टूबर के महीने में करना है, ठीक है ना। आप देखिएगा हमारा जो नवंबर का महीना, ठीक है ना, अब भाई ठंडा थोड़ा सा ज्यादा बढ़ गया है, नहीं ठंडा जो है थोड़ा सा ज्यादा बढ़ गया है। तो देखिएगा हम क्या करेंगे, ये जो आपका नवंबर वाला जो महीना है, ठीक है ना, अब यहाँ पे हम ऐसा करेंगे कि अब जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। मार्केट से हम एक बुक लाएंगे, ठीक है ना, क्वेश्चन बैंक, इसे हम क्या कहेंगे, क्वेश्चन बैंक कहते हैं। आप एक बुक लाओ मार्केट से जिसका नाम है क्वेश्चन बैंक है। आप क्वेश्चन बैंक से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रखना स्टार्ट करो, ठीक है ना। आप एक महीने जो है <laughs> ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा रट जाइए एकदम, ठीक है ना। 30 दिन में पूरा क्वेश्चन बैंक रट जाओ, सिर्फ ऑब्जेक्टिव का बात करें, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव का बात करें। ये जो आपका था नवंबर का महीने में था, ठीक है ना। अब जो हमारा है अब ये दिसंबर वाला महीना है, ठीक है। दिसंबर वाला महीना में पूछिएगा सर क्या करें, तो हम यही राय देंगे दिसंबर वाला महीना में कि आप दिसंबर महीने में बाबू लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन रट जाओ, लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन रख जाओ, ठीक है ना। तो सारा जो हमारा है स्ट्रक्चर हमारा कंप्लीट हो चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो चुका है, उधर भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, अभी 12,600 क्वेश्चन भी नहीं पूरा है, ठीक है ना। तो अभी भी आपके पास शेष टाइम में कितना बच रहा, एक महीना और बच रहा है, ठीक है ना, एक महीना और बच रहा। अब जो आपका एक महीना बचेगा वो महीना कौन सा रहेगा बच्चों, जनवरी वाला महीना रहेगा, ठीक है ना। कौन सा महीना रहेगा बाबू, जनवरी वाला महीना रहेगा। अब एक महीना आप ऐसा कीजिए, जितना आपने पढ़ा है, ठीक है ना, हम आपको टेस्ट सीरीज करवाएंगे, ठीक है ना। डेली डेली टेस्ट लेंगे, डेली क्यूज होगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, आप वहां पे अपने आप को जाके आंकिए, ठीक है ना, कि हम कितना पानी में, ठीक है ना भाई, हम डूब सकते हैं कि नहीं डूब सकते हैं, हमें कमर भर पानी लगेगा या हमें कंधे तक पानी आएगा। आप वहां जाके अपने आप को आंकिए, ठीक है ना। आंकने के बाद आपको पता चलेगा नहीं जी हम तो बहुत ज्यादा पानी में जा सकते हैं, हम तो पार हो सकते हैं, ठीक है ना, हम तो पार भी हो सकते हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से पार हो जाएंगे। अब तो हमें डर ही नहीं लग रहा है, बिल्कुल हम अपने आप में इतना कॉन्फिडेंस यानी कि जाग चुका है हमारे अंदर कि भाई हमें तो डर ही नहीं लग रहा है। आप सर कहीं से भी उठा के टेस्ट ले लो, ठीक है ना, हम जरूर कम से कम तो 95% टेस्ट में लाएंगे ही, ठीक है ना। तो चीजें आपको एक भरोसा हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। जब भरोसा हो गया तभी आप एक सिकंदर बन गए, ठीक है ना। क्या बन गए? जब आपके अंदर ये भरोसा जाग उठा बच्चों, वही दिन से आप क्या हो गए, सिकंदर हो गए। तो जब आप सिकंदर हो ही गए हैं तो एग्जाम क्या कुछ भी नहीं बच्चों, ठीक है ना, आप अच्छे से करेक्ट कर जाओगे, ठीक है ना। 95% अंक लाना कुछ भी नहीं है, बस आप इतना जितना हमने बताया, बस आप मेहनत करो। और एक महीना जो जनवरी है और आधा महीना जो फरवरी, जो भी आपका रूटीन बनता है एग्जाम का, आप उतना दिन में सारे क्वेश्चन का जमावड़ा जो है, आपने जो कॉपी बनाया, जो आपका क्वेश्चन बैंक है, ठीक है ना, जो आपका गैस पेपर है, सारा एक महीना में एकदम एक बार उसे रिवीजन कर लो, रिवाइज कर लो, ठीक है ना, आपका बेस्ट हो जाएगा तैयारी, बहुत ही ज्यादा बेस्ट हो जाएगा। तो बच्चों आप जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो बच्चों आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। जो बच्चे हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बच्चों, ठीक है ना। तो बच्चों सभी को बहुत बहुत स्वागत है, आपने हमारे साथ जुड़ा, ठीक है ना, सभी का हमारे क्लास में स्वागत था, welcome था, ठीक है ना। इस छोटे से परिवार की ओर से बहुत सारा thank you आपके लिए, ठीक है ना, कि आप इतने अच्छे हो, ठीक है ना, आप अच्छे बच्चे हो, आप अच्छे बच्चे हो, आप वीडियो को जरूर शेयर करोगे, ठीक है ना। तो बच्चों बाय बाय।